Hello students, your next topic is average speed. तो एवरेज स्पीड की मैं डेफिनेशन आपको डेफिनेशन बाद में समझेंगे, पहले एक प्रैक्टिकल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, उसके बाद आपको ये क्लियर हो जाएगा। ठीक है, सपोज कर लो कि आपको जाना है रेवाड़ी से दिल्ली जाना है आपको, ठीक है, और आप बस के थ्रू जा रहे हैं रेवाड़ी टू दिल्ली, ओके। और आपको पता है कि जो रेवाड़ी से दिल्ली की जो डिस्टेंस है वो अज्यूम करके चल लो कि रेवाड़ी से जो दिल्ली की जो डिस्टेंस है वो है हंड्रेड किलोमीटर। रेवाड़ी टू दिल्ली जो आपकी डिस्टेंस है वो है, आप मान के चल लो कि वो है हंड्रेड किलोमीटर, ठीक है। और <clears throat> जब आप रेवाड़ी से स्टार्ट किए और जिस टाइम पे आप दिल्ली पहुँचे, इस तो रेवाड़ी से दिल्ली पहुँचने में आपके लग गए दो घंटे, ठीक है। रेवाड़ी टू दिल्ली आपके पहुँचने में लग गए आपके कितने, दो घंटे लग गए। तो अब, अब, अब मैं आपसे पूछ लूँ कि एवरेज स्पीड क्या रही होगी बस की, तो एवरेज स्पीड क्या रही होगी बस की आपको पता है सौ किलोमीटर डिस्टेंस थी divided by two hours, time लगा इसको दो घंटे। तो ऑन एन अप्रोक्स कितनी पचास किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से बस चल रही थी रेवाड़ी से दिल्ली तक, राइट। रेवाड़ी से दिल्ली तक बस पचास किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही थी, तभी उसने दो घंटे में हंड्रेड किलोमीटर तय किए हैं, ओके। अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछ लूँ कि क्या मैं बोल सकता हूँ कि जो पचास किलोमीटर प्रति घंटा जो एवरेज स्पीड आई है बस की, वो स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक पचास किलोमीटर से ही चल रही थी? आपको ऐसा नहीं हो सकता कि बस पूरे रास्ते में सौ किलोमीटर के रास्ते में एक ही स्पीड से चल रही हो। कहीं पे ऐसा हुआ होगा कि बस बिल्कुल कम स्पीड से भी चली हो, हो सकता है दस बीस तीस चालीस की स्पीड से चली हो। और कहीं पर ऐसा भी हुआ होगा कि जहाँ पे बस की स्पीड पचास किलोमीटर से ज़्यादा भी रही हो, जहाँ सपोज कर लो कि साठ भी रही हो, सत्तर भी रही हो, अस्सी भी रही हो, ठीक है। बट मैं क्या बोल सकता हूँ कि जो ऑन एन एवरेज जो स्पीड रही है, सब <clears throat> ऑन एन एवरेज जो स्पीड रही है बस की, वो कितनी रही है, वो रही है पचास किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और वो मैंने कैसे निकाली, वो मैंने निकाली कि मैं जब टोटल डिस्टेंस फाइंड आउट किया और मैंने टोटल टाइम निकाल दिया, तो ऑन एन एवरेज मैं फाइंड आउट कर चुका हूँ कि ऑन एन एवरेज तो पचास किलोमीटर प्रति घंटा से चली, लेकिन बीच में कहीं पे मुझे नहीं पता कि कहीं पे हो सकता हो कि उसकी स्पीड कम भी रही हो और हो सकता हो कहीं पे उसकी स्पीड ज़्यादा भी रही हो, ठीक है। तो ऐसे केसेस के अंदर जहाँ पे हो सकता हो कि कहीं जहाँ पे मेरे को एक प्लेस से कोई पार्टिकल एक प्लेस से दूसरे प्लेस के तक ट्रेवल कर रहा है, और कोई बॉडी एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ट्रेवल कर रही है और जहाँ पे उसकी स्पीड यूनिफॉर्म नहीं हो, मतलब स्पीड जो है मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो नॉन यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म मोशन होता है उसमें स्पीड चेंज होती रहती है बीच बीच में, ठीक है। तो ऐसे ही जो मैं जब रेवाड़ी टू दिल्ली जब गया था तो बस की भी स्पीड बीच बीच में चेंज हुई होगी, तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन के अंदर जहाँ पे स्पीड हमारी वेरी होती रहती है बीच बीच में, वहाँ पे हम निकालते हैं क्या एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड हमें कोई क्या बता देती है कि ऑन एन एवरेज जो बस की स्पीड अगर इतनी 50 किलोमीटर भी रही होती स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक, तो भी मैं उतने ही टाइम पे पहुँचता, ठीक है। तो एक एवरेज स्पीड का ये यूज़ हो जाता है कि जब हमारी स्पीड जब चेंज होती रहती है तो एवरेज स्पीड क्या बताती है कि जब मैं स्टार्टिंग से लेके एंड तक मैं कितनी स्पीड एवरेज स्पीड से चला, कॉमन स्पीड से चला, ठीक है। तो ये हमने कैसे निकाला, हमने फाइंड आउट किया कि टोटल डिस्टेंस कितनी थी और टोटल टाइम कितना लगा। तो और इसका यूज़ किस किस केस में करते हैं, जहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म मोशन हो, जहाँ पे स्पीड चेंज होती रहती हो, तो उस केस में हम एवरेज स्पीड का यूज़ करते हैं। तो इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, it is the ratio of total heat sorry total distance travelled by the particle to the total time taken. तो आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि अगर मेरे को एवरेज स्पीड आपको निकालनी है तो <clears throat> मैं फाइंड आउट करूँगा सबसे पहले कि पार्टिकल ने टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया divided by total time taken, कि उसने टोटल टाइम कितना लिया। Okay, so I hope it is clear. अभी जो सेकंड टॉपिक है वो है, जैसे एवरेज स्पीड मैंने आपको बता दिया, तो एवरेज स्पीड तो होती है आपकी क्या, total distance by total time taken. तो अभी एक और आता है, वो होता है आपका एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी में आप क्या करेंगे, टोटल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करेंगे, total displacement by total time taken, so that is called the average velocity. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको हमेशा याद रखना है कि एवरेज स्पीड तो क्या होती है मेरी, total distance by total time taken, और एवरेज वेलोसिटी क्या होती है आपकी, total displacement by total time taken, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको दो एग्जाम्पल दिए हैं जहाँ पे आपको एवरेज, एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी आपको फाइंड आउट करने हैं। उसके बाद आपको ये कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो जैसे पहले वाला एग्जाम्पल मैंने दिया है कि ये एग्जाम्पल मैंने एनसीईआरटी की बुक से लिया है। An object travel 16 metre in 4 seconds and then another 16 metre in 2 seconds, what is the average speed.
तो कोई ऑब्जेक्ट है वो सोलह सिक्सटीन मीटर चलता है फोर सेकंड्स के अंदर एंड अनदर सिक्सटीन मीटर चलता है टू सेकंड्स के अंदर। आपको एवरेज स्पीड इसका निकालना है। तो आपको पता है एवरेज स्पीड जब मैं फॉर्मूला लगाऊंगा तो उसमें होता है क्या, total distance by total time taken. तो ये सिक्सटीन मीटर तो पहली बार चला चार सेकंड में और दूसरा सिक्सटीन मीटर चल रहा है दो सेकंड्स के बाद, ठीक है, इन दो सेकंड में दूसरा सिक्सटीन मीटर चल रहा है। तो टोटल डिस्टेंस तो क्या हो गई मेरी, सिक्सटीन मीटर यहाँ पे चला, सिक्सटीन मीटर यहाँ पे चला, तो ये हो गया मेरा थर्टी टू मीटर। और टोटल टाइम कितना लगा है इसको, चार सेकंड फर्स्ट वाले सिक्सटीन मीटर को ट्रेवल करने में लगे हैं और दो सेकंड दूसरे वाले सिक्सटीन मीटर को ट्रेवल करने में लगे हैं। तो टोटल टाइम कितना हो गया मेरा, four plus two six seconds. Okay, तो I hope it is clear. तो एवरेज स्पीड को मैं क्या लिख सकता हूँ कि जो मेरी एवरेज स्पीड होगी वो क्या होगी मेरी, टोटल डिस्टेंस तो कितना हुआ मेरा थर्टी टू मीटर और टोटल टाइम कितना लग रहा है मेरा सिक्स सेकेंड। तो ये हो जाएगा आपका five point three three metre per second. तो I hope it is clear. Okay, अभी एक दूसरा एग्जाम्पल है, उसमें क्या है कि Joseph jogs from end A to other end B of a straight three hundred metre road road in two minute thirty second and then turns around and jogs hundred metre back to the point C in another one minute. ठीक है, तो क्या बोल रहा है कि कोई जोसेफ है वो पॉइंट ए से स्टार्ट करता है और बी तक दौड़ता है, ठीक है, जिसकी डिस्टेंस है थ्री हंड्रेड मीटर। उसके बाद बी से वापस मुड़ता है और हंड्रेड मीटर दौड़ता है वापस, ठीक, और पॉइंट सी तक पहुंच जाता है। ठीक है, ए से बी तक जब ये दौड़ रहा था तो इसने लिया है टू मिनट थर्टी सेकेंड, और जब बी से सी की तरफ ये दौड़ रहा है जो कि हंड्रेड मीटर दूर है बी से, तो उसमें ये लेता है वन मिनट। ठीक है, आपको क्या फाइंड आउट करना है, आपको एवरेज स्पीड बतानी है और एवरेज वेलोसिटी बतानी है। ठीक है, when he is running from A to B and then from A to C, तो ए से बी और फिर यहाँ तक वापस आया था सी तक। तो दूसरा केस हम बाद में देखने वाले हैं, पहले हम देखने वाले हैं when he is running from A to B. तो ए टू बी जब रन कर रहा था तो ए से बी की जो डिस्टेंस आपको दी हुई थी वो है थ्री हंड्रेड मीटर। तो टोटल डिस्टेंस कितनी हुई उसकी, थ्री हंड्रेड मीटर, और कितना टाइम उसने लिया, टू मिनट थर्टी सेकेंड। तो टोटल टाइम कितना होगा ए से बी में, टू मिनट थर्टी सेकेंड। तो अब मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ केवल सेकंड्स के अंदर। ठीक है, तो दो मिनट को जब मैं सेकंड में कन्वर्ट करूँगा तो ये हो जाएगा इंटू में सिक्सटी प्लस थर्टी सेकेंड्स, तो ये आपका आंसर आ जाएगा वन फिफ्टी सेकेंड्स। ओके, आपको अगर ए से बी केस में आपको पता है टोटल डिस्टेंस तो आपकी थ्री हंड्रेड मीटर हो गई, आपको टोटल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना पड़ जाए तो आप बता सकते हो टोटल डिस्प्लेसमेंट भी सेम रहेगा कि ये दौड़ रहा है स्ट्रेट लाइन के अंदर, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट भी सेम ही रहेगा। अगर ए से बी को मैं ज्वाइन करूंगा फाइनल इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से, तो इनकी डिस्टेंस 300 मीटर ही रहेगी। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट भी आपका 300 मीटर ही है, ठीक है। तो एवरेज स्पीड आप क्या बोल सकते हो, average speed total distance by total time. Total distance है आपकी 300 और टाइम कितना आया आपका 150, तो एवरेज स्पीड होगी उसकी 2 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। सिमिलरली एवरेज वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी उसकी, सेम ही हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है टोटल एवरेज वेलोसिटी होती है, एवरेज वेलोसिटी आपकी होती है total displacement by total time. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट आपका हो गया कितना, 300 मीटर, और टोटल टाइम जो आपका हुआ है वो है 150 सेकेंड्स। तो एवरेज वेलोसिटी भी आपकी होगी 2 metre per second. Okay okay, B part मैं आपको क्या सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप वीडियो रोक के खुद से करने की कोशिश करें, जो, जो बी पार्ट है, उसके बाद आप इसको, इसका सॉल्यूशन देखें। तो अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो बी पार्ट है उसमें क्या कर रहा है कि ए से बी की तरफ गया 300 मीटर, देन बी से सी की तरफ आया, ठीक है, वापस मुड़ के बी से सी की तरफ आ रहा है, और ये जो सी की बी से सी की जो डिस्टेंस है ये है 100 मीटर। तो ए से बी में लगता है 2 मिनट 30 सेकेंड और बी से सी में ये ले रहा है 1 मिनट। ओके, तो सबसे पहले तो हमको एवरेज स्पीड के लिए क्या चाहिए, हमको टोटल डिस्टेंस हम फाइंड आउट करते हैं। टोटल डिस्टेंस आपको पता है कि पाथ लेंथ होती है, तो ए से बी तक गया तो 300 मीटर डिस्टेंस कवर की, और जब बी से सी की तरफ आया तो इसने 100 मीटर डिस्टेंस कवर की, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी आपकी 400 मीटर। टोटल टाइम कितना हो जाएगा, आपको पता है ए से बी तक में जब मैंने टाइम निकाला था 2 मिनट 30 सेकेंड, तो वो आ गए थे मेरे 150 सेकेंड्स के बराबर, ठीक है। और एक मिनट में कितनी होती है, यहाँ से बी से सी में कितना टाइम और ले रहा है, 1 मिनट और ले रहा है, तो एक मिनट और ले रहा है तो कितना टाइम और ऐड करेंगे इसमें हम 60 सेकेंड्स और ऐड करेंगे, तो टोटल टाइम कितना हो जाएगा आपका 210 सेकेंड्स। ओके, तो ए से सी तक ट्रेवल करने में इसने 210 सेकेंड्स लिया, टोटल डिस्टेंस हमने फाइंड आउट की वो हो गई मेरी 400 मीटर। एवरेज स्पीड क्या हो जाएगी आपकी 400 डिवाइडेड बाई 210, तो ये आ जाएगा आपका 40 by 21 metre per second. I hope it is clear. Okay, अभी जो नेक्स्ट पार्ट करना है वो आपको करना है एवरेज वेलोसिटी में। एवरेज वेलोसिटी में आपको पता है आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा टोटल डिस्प्लेसमेंट। इस केस में टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या रहेगा, वो एवरेज टोटल डिस्टेंस के बराबर नहीं होगा। आपको पता है कि जो एवरेज डिस्प्लेसमेंट के लिए मैं क्या करूंगा, नहीं, टोटल डिस्प्लेसमेंट के लिए मैं क्या करूंगा, टोटल डिस्प्लेसमेंट के लिए इनिशियल पॉइंट को देखूंगा और फाइनल पॉइंट को देखूंगा। आपको पता है कि जो पार्टिकल स्टार्ट कर रहा है ए से और वापस आ रहा है सी पे, फाइनल पॉइंट हो गया मेरा सी, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, distance between the final point and initial point. तो ये 300 मीटर तो ये पूरा है यहाँ पे, ये वाला 100 मीटर है, तो जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो हो जाएगा मेरा ये ए से सी के बीच का जो गैप होता है, ये आपका हो गया डिस्प्लेसमेंट, तो ये हो गया आपका 200 मीटर। तो टोटल जो डिस्प्लेसमेंट आपका आया वो कितना आ जाएगा, 300 माइनस 100 मीटर, 200 मीटर। ओके, और total time is again time तो सेम ही लग रहा है ए से सी तक पहुंचने में, तो वो आपके 210 सेकंड्स आपने ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो वो आ गया आपका 210 सेकंड्स। तो एवरेज वेलोसिटी क्या हो जाएगी आपकी, total displacement by total time. So 200 metre displacement है, टाइम आपका है 210, तो आप जब इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा आपका 20 by 21 metre per second. Okay, so this will be your average velocity. So I hope <clears throat> this concept is now clear to you. Thank you.